Gyan-The Treasure में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि आप बिना एक्स्ट्रा खर्च किए हुए पेट्रोल और डीजल द्वारा अपने MILEAGE को कैसे बढ़ा सकते हैं। क्या आज महंगाई बढ़ती जा रही है, पेट्रोल डीजल दोनों की, आम आदमी के लिए मुश्किलें होती बढ़ती चली जा रही हैं। यदि आपकी आदत है ऑफिस जाने की अपने गाड़ी से या बाइक से, तो उसमें आप तो कटौती कर नहीं पाएंगे, तो बेहतर है कि उसे बचाव का रास्ता ढूंढना चाहिए ताकि महंगाई से बचे। भी जी एस टी भी आ रहा है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे महंगाई बढ़ने वाली है, तो कैसे आप करोगे, तो उसके लिए हम उपाय बता रहे हैं आपको। पहली चीज़ तो आप टायर के प्रेशर चेक करें। महीने में कम से कम एक बार तो टायर प्रेशर जांच करवानी चाहिए। एक महीने में तकरीबन जीरो दशमलव पंद्रह बार्स प्रेशर की कमी हो जाती है, तो टायर में उचित प्रेशर होने से MILEAGE अच्छी होती है। साथ ही व्हीकल्स के अलाइनमेंट को समय समय पर चेक करवाते रहना चाहिए। उसके बाद आपको ज़्यादा सामान नहीं रखना चाहिए ऊपर, ज़्यादा खपत होगी डीजल और पेट्रोल की। कार की छत पर सामान रखने से हवा का दबाव बढ़ जाता है, जिसके कारण कार चलाने में ज़्यादा पावर लगती है, तो इससे फ्यूल की खपत बढ़ जाती है। आपको मैं बता दूं कि कार के विंडो, सनरूफ खुले रहने से भी हवा का दबाव बढ़ जाता है और इससे भी फ्यूल खर्च होता है। कार में ज़्यादा लोगों को बैठाने से भी दबाव बनता है। अड़तालीस किलो वजन फ्यूल खर्च को दो फीसदी तक बढ़ा देता है। साथ ही सुरक्षा और सावधानी के लिहाज से कार में हमेशा एक्स्ट्रा टायर, जैक और स्पेयर टूल्स रखने ही चाहिए। फिर आपको ए सी का प्रयोग कम करना चाहिए। कार में ए सी के कारण खपत दस प्रतिशत तक बढ़ जाती है। अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा से ऊपर की स्पीड के लिए ए सी का इस्तेमाल उचित माना जाता है। तेज स्पीड पर ए सी की जगह एयर वेंट का इस्तेमाल करें। कार को धूप में पार्क नहीं करें। अगर आप धूप में कम पार्क करते हैं, या मजबूरी में तो चलो पार्क करना पड़ जाता है, तो ऐसा करने से आपको ए सी की जो खपत है वो बहुत कम होगी। उसके बाद आपको गियर पर ध्यान रखना पड़ेगा। पेट्रोल व्हीकल्स में गियर दो हज़ार पाँच सौ आर पी एम मतलब राउंड पर मिनट आर पी एम से पहले बदलवा लेने चाहिए और डीजल में दो हज़ार आर पी एम से पहले। ऐसा करने से कार अच्छी MILEAGE देती है। अगर आप लंबे सफ़र सफ़र पर जा रहे हैं तो एक जैसी स्पीड पर ही गाड़ी चला रहे हैं तो कोशिश करें कि टॉप गियर का ही इस्तेमाल करें। ट्रैफिक जाम में आप इंजन को बंद कर दीजिए। जब भी ट्रैफिक जाम में फंस जाएं तो अपनी कार का इंजन बंद करें। ऐसा करने से फ्यूल बचता है और एयर पॉल्यूशन भी कम होता है। स्टडी के अनुसार अगर आप कभी सभी सिग्नल पर इग्निशन ऑफ कर देते हैं तो हर महीने कम से कम डेढ़ से दो लीटर तो बचा ही सकते हो आप।
दूसरे, जब आप गाड़ी चलाते हैं तो दूसरे व्हीकल से आप डिस्टेंस मेंटेन रखो। ट्रैफिक जाम में दूसरे व्हीकल से पर्याप्त दूरी बनाकर रखने से ट्रैफिक के फ्लो में आप चलते रहेंगे, इससे फ्यूल बचता है और बार बार ब्रेक भी लगाना नहीं पड़ता है। भरे जाम में अगर एकदम से ट्रैफिक रुक जाए तो एक्सीलेटर से पैर हटाकर अपनी गाड़ी को संभाल सकते हैं। रफ्तार को आप धीमी रखिए। एक सर्वे हुआ था दो हज़ार ग्यारह में, तो सर्वे का ये था कि कम रफ्तार पर व्हीकल को चलाने से फ्यूल की बचत होती है। नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ज़्यादा चलने पर कार में फ्यूल की खपत ज़्यादा होती है। साथ ही सर्वे में यह भी कहा गया कि एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड में फ्यूल की खपत बीस फीसदी तक बढ़ जाती है। हाईवे पर ड्राइविंग करते समय स्पीड का ध्यान रखा जाए तो फ्यूल की बचत होती है। गाड़ियों से आप स्टंट्स नहीं करें। आप फिल्मों में स्टंट देखते हैं, इससे फ्यूल की बर्बादी होती है। शहरों में पचास फीसदी कारों में तेज़ स्पीड के कारण एनर्जी बर्बाद होती है। तेज़ स्पीड के लिए गाड़ी को पहले टॉप गियर में लाएं। अगर आप ठंडे प्रदेश में रहते हैं तो कार तो सामान्य तौर पर गर्म करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ठंड में इंजन ऑयल और कूलेंट को गर्म करने के लिए ब्लॉक हीटर का इस्तेमाल करें। तो ऐसा करने से कार को स्टार्ट करने में आसानी होती है और फ्यूल की खपत भी कम होती है। बिना ज़रूरत हेडलाइट, एयर ब्लोअर, ये सब मतलब ज़्यादा आपको इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। सर्विसिंग टाइम टाइम पे करवाते रहिए। अपने कार की समय समय पर सर्विसिंग ज़रूर कराएं। कार का ख़राब इंजन, गंदा एयर फिल्टर और ख़राब इंजन ऑयल फ्यूल की खपत को बढ़ा देता है, इससे भी आप फ्यूल बचा सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से आप अपने MILEAGE को बढ़ा सकते हैं। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।